हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं Rohit Gupta, प्यार से आप मुझे RG Sir के नाम से भी जानते हो। साथ ही कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो मुझे भैया कह के बुलाते हैं। आज मैं आपको फिजिक्स का कोई टॉपिक पढ़ाने नहीं आया हूँ। आज मैं आपसे अपनी लाइफ की जर्नी को डिस्कस करने आया हूँ, जिसे हमारे मन में एक बात हमेशा रहती है कि हमारे जो सर हैं, जब वो स्टूडेंट रहे होंगे तो उन्होंने अपनी लाइफ को कैसे आगे बढ़ाया होगा, वो कैसे इस मुकाम तक पहुंचे। तो बिल्कुल मेरी कहानी आपके जैसी ही है, जैसा आपने कभी ना कभी सोचा था कि भाई हम लोग कोटा जाएंगे और वहां से हम देश के बहुत ही नामी गिरामी आई I Ts, N I Ts जैसे प्रेस्टिजियस कॉलेज में एडमिशन लेंगे। उसी तरह से 2006 में मैंने भी ये सपना देखा और मैं कोटा आया आईआईटी की प्रिपरेशन के लिए। जब मैं कोटा आया तो मुझे यहाँ पर बहुत ही अच्छे मेंटर्स मिले जिन्होंने मेरी जर्नी को बहुत ही खूबसूरत बनाया। यहाँ का टीचिंग मेथड, यहाँ के educators, वो इतने अमेजिंग थे कि उन्होंने सब्जेक्ट को इतना आसान बना दिया कि मैं अपने सपने को अचीव कर पाया। और 2007 में मैंने एडमिशन लिया एनआईटी कैलिकट में और वहां से अपनी कॉलेज लाइफ को स्टार्ट किया। जब मैं 2007 में एनआईटी कैलिकट गया तो बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी नहीं थी, एक बिल्कुल छोटा सा बच्चा था जिसको आ, बहुत ज़्यादा देश दुनिया का आ, पता नहीं था। लेकिन कॉलेज ने मेरी पर्सनैलिटी को, मेरे ओवरव्यू को, मेरे थॉट्स को बहुत डेवलप किया। और चार साल की जर्नी बहुत अमेजिंग रही, बहुत अप एंड डाउन्स रहे, बहुत बढ़िया खूबसूरत जर्नी रही। आ, साथ ही आ, मस्ती भी चलती रही, पढ़ाई भी चलती रही। और in 2011 I got placed in Infosys. जब मैंने इन्फोसिस ज्वाइन किया एज ए सिस्टम इंजीनियर तो मुझे बहुत अच्छा लगा, कॉर्पोरेट जगत में बहुत अच्छा लगा। मेरी पहली नौकरी थी और पहली नौकरी और पहली सैलरी आपको पता ही है कितना ज़्यादा सुख देती है। तो बहुत ही अच्छी लाइफ जा रही थी। सिक्स मंथ्स तक मैंने इन्फोसिस में अपने वर्क को कंप्लीट किया और उसके बाद छः महीने के बाद मुझे अचानक ही आ, कुछ फैमिली कंडीशंस की वजह से वहाँ से छोड़ना पड़ा और मैं घर आ गया। जब मैं घर आया तो मुझे लगा कि अब क्या करना चाहिए, क्योंकि मैं मैथमेटिक्स में बहुत अच्छा था शुरू से। तो मैंने सोचा क्यों ना इस टाइम को यूटिलाइज किया जाए और कैट की प्रिपरेशन की जाए। तो मैंने कैट की प्रिपरेशन को स्टार्ट करना स्टार्ट किया शुरू में, आ, क्योंकि मेरे जो फ्रेंड्स थे, जैसे मेरा एक फ्रेंड था एनआईटी जयपुर से पास आउट, वो भी कैट की प्रिपरेशन कर रहा था, साथ में वो पीटी एजुकेशन जयपुर में एज ए लेक्चरर पढ़ा भी रहा था। तो उसका मेरे पास कॉल आया कि भाई रोहित तू भी क्यों नहीं यहाँ पर एज ए लेक्चरर ज्वाइन कर लेता, क्योंकि तेरी मैथमेटिक्स इतनी अच्छी है, तो अगर यहाँ पे पढ़ाना स्टार्ट करेगा तो साथ के साथ तेरी प्रिपरेशन भी हो जाएगी। तो यहाँ से मेरी एजुकेशन जर्नी की as a tutor, as a educator मेरी जर्नी स्टार्ट हुई और मैंने पीटी एजुकेशन में मैथमेटिक्स पढ़ाना स्टार्ट किया।
मैंने वहाँ पर अराउंड सात से आठ महीने मैथमेटिक्स पढ़ाई। मैंने उसमें data interpretation, logical reasoning, mathematics, CAT की प्रिपरेशन एक्चुअली मैं कराता था। एनआईटी जयपुर का बैच भी मैंने वहाँ पर लिया। उसके बाद जब अराउंड सात से आठ महीने हो गए, मेरा एक कॉलेज जूनियर उसने मुझे बोला कि बॉस आप क्यों नहीं कोटा में आकर बच्चों को कोच करते हो मैथमेटिक्स में। तो मुझे उसकी बातें बहुत अच्छी लगी और मैंने कोटा के बहुत ही एक नामी इंस्टीट्यूट उस वक्त के एलन करियर इंस्टीट्यूट में एज ए फैकल्टी पढ़ाना स्टार्ट किया। और जब मैंने यहाँ पर, आपको आश्चर्य होगा कि मैंने, क्योंकि अगर आप देखोगे तो पहले मैं मैथमेटिक्स पढ़ाता था, तो एज ए मैथमेटिक्स फैकल्टी मैंने अपने करियर को स्टार्ट किया था, लेकिन जब मैं यहाँ पर आया तो मैथमेटिक्स के लिए वैकेंसी नहीं थी। तो मैंने अप्लाई किया एज ए फिजिक्स फैकल्टी, मैंने अपने सब्जेक्ट को प्रिपेयर किया, मैंने अपने आप को शुरू से बाइंड अप किया कि नहीं अब मुझे करना है किसी ना किसी तरीके से। तो मैंने as a physics faculty start किया और यहाँ पर ज्वाइन किया। मैंने सिक्स दिसंबर 2013 को एलन करियर इंस्टीट्यूट में as a physics faculty start किया और ये जो 10 साल की जर्नी रही बहुत ही खूबसूरत रही। इस जर्नी में मैंने बहुत कुछ सीखा भी। मोर देन 20,000 स्टूडेंट्स को मुझे पढ़ाने का मौका मिला। बहुत ही अच्छे अच्छे स्टूडेंट ए I R one से लेके बहुत ही ऐसे स्टूडेंट जो काफ़ी सारे बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में भी गए, उनको पढ़ाने का भी मुझे मौका मिला। अब क्योंकि 10 साल में एक सेचुरेशन आ चुका था, अब ऐसा लगता था कि यार अब अपनी रीच को, जो मैंने ज्ञान अर्जित किया है इतने सालों में, इसको मैक्स टू मैक्स बच्चों के पास कैसे पहुंचाऊं। तो एक कंस्ट्रेन आने लगा लाइफ में, लगा कि यार अब तो सेचुरेट हो गए, अब एक फिक्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, घर वापस जा रहे हैं। तो मुझे एक बहुत ही बेहतर अपॉर्चुनिटी मिली, दैट इज Unacademy, और मैंने Unacademy को ज्वाइन किया, जिससे मैं अपनी शिक्षा को, जो मैंने ज्ञान अपने दस सालों में अर्जित किया है, उसको देश के कोने कोने में हर एक बच्चे तक पहुंचा सकूं। तो Unacademy प्लेटफॉर्म के थ्रू अब मैं अपना फिजिक्स का जो भी अनुभव है वो बच्चों को प्रदान कर रहा हूं। बाकी तो कहानी आपके सामने है, बस इतना ही मुझे कुछ कहना था। कुल मिला के बस एक सिंपल सा सारांश है मेरी पूरी स्टोरी का कि लाइफ जो है वो बिल्कुल चलते रहने का काम है। आप चलते रहिए, अपने संघर्ष को जीते रहिए, आप अपना एक पाथ लिखोगे, अपनी एक स्टोरी लिखोगे और वो स्टोरी चलती रहेगी। होपफुली आपको मेरी कहानी से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा या फिर कुछ ना कुछ कनेक्टिविटी मिली होगी। मिलते रहेंगे, पढ़ते रहिए। Thank you.